सभी प्यारे साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल 2024 की भर्ती के बारे में। तो जैसे जैसे भर्ती कंप्लीट होने की कगार पे आ रही है, हर बच्चे का सिर्फ एक ही कमेंट एंड डाउट देखने के लिए मिल रहा है कि सर ये बताओ कि इसकी फाइनल में कितनी कट ऑफ बढ़ सकती है, हमारे इतने नंबर हैं, हमारा सिलेक्शन होगा नहीं होगा, हमारे मार्क्स इतने ज्यादा हैं, दो नंबर ज्यादा एक नंबर ज्यादा। तो अगर आपने 2024 की भर्ती में पार्टिसिपेशन किया है या फिर करने वाले हैं तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देख लेना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और पॉइंट वाइज आपको साथ वाली जो भर्ती है इसमें क्या है कि आपके लिए एक सबसे मेन जो चीजें रही हैं वो रही है कि आपकी वैकेंसी भी इंक्रीज हुई, छब्बीस हजार से बढ़कर आपकी जो वैकेंसीज हैं वो छियालीस हजार तक हो गई, छियालीस हजार छह सौ सत्रह एट प्रेजेंट टाइम आपकी वैकेंसीज हैं। तो नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी काफी बढ़िया रही। इसके साथ ही आपके प्रोसेस को श्रिंक करके ये भी अच्छा किया कि पूरे प्रोसेस को फास्ट ट्रैक तरीके से कंप्लीट करवाया जा रहा है। और आप सभी को पता है कि आपकी जो भर्ती है वो नवंबर में ये कंप्लीट हो जाएगी। आप ये मानो कि दिसंबर में इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा वो भी आपका अनाउंस हो जाएगा। तो ये जो सारी चीजें हैं वो आपके लिए बहुत अच्छी चीज है जिन बच्चों ने पहले से अपनी तैयारी कर रखी थी। अब जो मेन चीज है वो निकल के आती है कि यहाँ पे कट ऑफ के बारे में आप बताएं कि कट ऑफ कितनी जा सकती है और कौन सेफ रहेगा कौन अनसेफ रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का तो कहना है कि कट ऑफ बिल्कुल नहीं बढ़ेगी, कुछ लोगों का कहना है कट ऑफ ज्यादा बढ़ेगी। तो देखो ये सारी चीजें आपको खुद से समझ आनी चाहिए, क्योंकि अगर आप नहीं समझेंगे कोई दूसरा समझा रहा है उसका तो कुछ जा नहीं रहा है, लेकिन आपका बहुत कुछ जा रहा है। अब यहाँ पे देखते हैं चीजें कैसे आपकी काम करेंगे। देखो अगर मैं बात करूं तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है छियालीस हजार छह सौ सत्रह। अगर मैं इसके लिए बात करूं कि इसके लिए टोटल जो कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया था वो तीन लाख सैंतालीस हजार पांच सौ चौदह, ठीक है। टोटल कैंडिडेट जो क्वालिफाई हुए, जो आपके फिजिकल वगैरह में प्रोसेस में शामिल होंगे, यानी रिटन एग्जामिनेशन में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेट्स की संख्या है तीन लाख सैंतालीस हजार पांच सौ चौदह। अगर आप मैं सब आप सभी से बोलता हूं कि आप एक काम करिएगा, आप सभी बच्चे कमेंट करना कि आपके अकॉर्डिंग टोटल प्रोसेस, यानी कि आपका पीएसटी हो गया, पीईटी हो गया, डीएमई हो गया, आरएमई हो गया, इन सभी प्रोसेस में कितने प्रतिशत बच्चे ओवरऑल पास होंगे, आप खुद कमेंट करके बताएं। फिर आपके जो डाउट हैं वो उनका आंसर आपको खुद से मिल जाएगा। अगर तीन लाख सैंतालीस हजार पांच सौ चौदह में मैं एक कंडीशन लेके चलता हूं और मैं समझता हूं कि तीस परसेंट बच्चे ओवरऑल क्वालिफाई होंगे, सेवेंटी परसेंट बच्चे में कोई पीएसटी में क्वालिफाई डिस्क्वालीफाई हो गया होगा, कोई पीईटी में, कोई मेडिकल में, कोई एब्सेंट रहा होगा, कोई आरएमई में। ओवरऑल सेवेंटी परसेंट बच्चों को मान लेते हैं डिस्क्वालीफाई, जो कि जनरली यही एवरेज रहता है, और तीस परसेंट बच्चों को मान लेते हैं हम क्वालिफाई। तो अगर तीन लाख सैंतालीस हजार पांच सौ चौदह का अगर हम यहाँ पे निकालें तो आप सभी को देखने के लिए मिलेगा एक लाख चार हजार दो सौ चौवन टोटल कैंडिडेट क्वालिफाई होते हैं अकॉर्डिंग टू थर्टी परसेंट। अगर इतने कैंडिडेट क्वालिफाई होते हैं तो नंबर ऑफ वैकेंसी हमारी छियालीस हजार छह सौ सत्रह, छियालीस हजार छह सौ सत्रह अगर हमारी वैकेंसी है तो सत्तावन हजार छह सौ सैंतीस कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्हें फाइनल मेरिट लिस्ट में बाहर होना पड़ेगा। अगर फाइनल मेरिट लिस्ट में नंबर ऑफ वैकेंसी से ज्यादा कैंडिडेट बाहर होते हैं तो सिंपल सी बात है कि जो आपकी कट ऑफ होगी वो इंक्रीज होगी, और इस चीज को कोई टाल नहीं सकता, कोई कितना भी इस चीज के लिए कह दे। देखो एक चीज रहती है आपको खुश करने वाली और एक चीज रहती है आपको रियलिटी बताने वाली। तो बेटा मेरा काम है आपको रियलिटी बताना, जिससे कि आपको सारी चीजें एकदम सही तरीके से समझ में आए। मैं आपको बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि आपकी कट ऑफ बिल्कुल नहीं बढ़ेगी, आपकी कट ऑफ निश्चित तौर पे बढ़ेगी। हाँ, कुछ राज्यों में ऐसा हो सकता है कि वहां पे आपकी कट ऑफ ना बढ़े, क्योंकि आप सभी जानते हैं बहुत सारे नॉर्थ ईस्ट वगैरह में ऐसे स्टेट हैं जहां की जो कट ऑफ है बिल्कुल नहीं बढ़ती है। लेकिन अगर मैं बात करूं जैसे अगर आपका यूपी हो गया, बिहार हो गया, राजस्थान हो गया, दिल्ली हो गया, हरियाणा हो गया, एमपी हो गया, इन सभी राज्यों में स्वाभाविक सी बात है कि आपकी कट ऑफ बढ़ेगी। पंजाब की भी बढ़ेगी, उत्तराखंड की भी बढ़ेगी, इन सभी राज्यों में आपको जो कट ऑफ होगी वो बढ़ती हुई दिखाई देगी। अगर मैं इस कंडीशन से भी बुरी कंडीशन में चला जाता हूं और मैं मान लेता हूं कि पच्चीस प्रतिशत कैंडिडेट ही क्वालिफाई कर पाए होंगे ओवरऑल प्रोसेस को, तो भी आपके लगभग चालीस हजार दो सौ इकसठ कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्हें फाइनल मेरिट लिस्ट में आउट किया जाएगा। और फाइनल मेरिट लिस्ट में आउट करने के लिए सिंपल सी बात है कि कट ऑफ को इंक्रीज करना पड़ेगा। एक ही कंडीशन में कट ऑफ इंक्रीज नहीं हो सकती कि ओवरऑल बच्चे छियालीस हजार छह सौ सत्रह ही कैंडिडेट पूरे प्रोसेस को क्वालिफाई कर पाए, तो सीधी सी बात है कि किसी को बाहर नहीं होना पड़ेगा, तो उसके लिए मेरिट को इंक्रीज करने की जरूरत नहीं है। तो सिंपल सी बात है कि लगभग इतनी जो आपकी कट ऑफ है वो आपकी बढ़नी बढ़नी है, आप इस चीज को समझो। अब यहाँ पे बात क्या है कि देखो यहाँ पे आपकी जो कट ऑफ है, एक तो आपकी स्टेट वाइज जाती है, आप सभी जानते हैं, और इसके अलावा भी आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ जाती है, आप सभी को ये अच्छी तरह से पता है। और जब इन तरीके से आपकी कट ऑफ बनती है तो यहाँ पे वेरी करेगा कि आप मान के चलो कि देखो यूपी में हर जो टोटल वैकेंसी है हर एक स्टेट के लिए अलग अलग वैकेंसी है, उसी के लगभग आठ गुना साढ़े सात गुना कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं। तो यूपी में जो सभी प्रोसेस में पास होने वाले कैंडिडेट की संख्या कितनी है ये इस पर डिपेंड करेगा। अब ऐसा हो सकता है कि यूपी में ओवरऑल बच्चे जो पास हुए हों वो ट्वेंटी परसेंट बच्चे पास हुए हों। अब हम ये भी कह सकते हैं कि एक स्टेट, कोई स्टेट एग्जांपल के लिए मैं मान लेता हूं कि एक्स स्टेट नाम का कोई स्टेट है, हो सकता है कि उसमें केवल टेन परसेंट बच्चे क्वालिफाई हुए हों, जितने बच्चे क्वालिफाई किए गए थे पीएसटी पीईटी के लिए उसमें से केवल दस प्रतिशत बच्चे पास हुए हों। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ की जो कट ऑफ होगी वो तो कम बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब आपके बीस प्रतिशत बच्चे क्वालिफाई हो रहे हैं नंबर ऑफ वैकेंसी के, तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे आपकी जो कट ऑफ होगी वो यहाँ के मुकाबले कट ऑफ आपकी ज्यादा बढ़ेगी, ठीक है। अब देखो ये चीज आपको समझ में आ गई कि कट ऑफ बढ़ना स्वाभाविक सी बात है, कट ऑफ बढ़ेगी। अब जो मेन डाउट निकल के आता है कि कट ऑफ बढ़ेगी कितनी, ठीक है, कि कितने मार्क्स हम ये मान के चल सकते हैं कि भाई हमारी जो कट ऑफ होगी वो इतनी इंक्रीज हो जाएगी और इतने से कम में बात नहीं बनेगी। तो ये वेरी करता है स्टेट टू स्टेट, एक स्टेट के अकॉर्डिंग ये चीजें कभी भी नहीं बताई जा सकती और ना ही कोई प्रेडिक्ट कर सकता है कितनी आपकी कट ऑफ बढ़ेगी। लेकिन जनरली मैं आपको एक नॉर्मल सी चीज बता रहा हूं कि अगर आपके दो सौ, दो से तीन मार्क्स भी ज्यादा हैं तो आप अपने आप को सेफ कैटेगरी में लेके चल सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इससे कम वाले का सिलेक्शन नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे किसी कैटेगरी का और किसी स्टेट का किसी के पास कोई एग्जैक्ट डेटा तो है नहीं। तो यहाँ पे फिर भी मैं अपने अकॉर्डिंग मानता हूँ कि दो से तीस, दो से तीन नंबर अगर आपके ज्यादा हैं तो आप लगभग सेफ कैटेगरी में, क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चे क्वालिफाई नहीं हुए हैं और स्थितियां ऐसी ही रही हैं कि जिसकी वजह से बच्चे डिस्क्वालीफाई हुए हैं। तो आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो आपका जो टाइम है उसे एंजॉय करो, क्योंकि देखो दिसंबर में आपका फाइनल हो जाएगा और I hope कि आप जनवरी या फरवरी में आप ट्रेनिंग के लिए भी चले जाओगे। तो जितना आपके पास टाइम है उसे सही तरीके से अपनी फैमिली के साथ बिताओ, स्पेंड करो, वो आपके लिए बेटर है। बाकी का जो कट ऑफ का है, कोई आपको कह रहा है कि जीरो नंबर बढ़ेगी तो हो सकता है कि भाई जीरो नंबर बढ़े उसके अकॉर्डिंग, बट हमारे अकॉर्डिंग तो बेटा आपकी कट ऑफ बढ़ेगी। और जनरली जहां पे सबसे ज्यादा कंपटीशन वाले जो राज्य हैं उनमें तो निश्चित तौर पे बढ़ेगी। बाकी की रही बात कुछ नॉर्थ ईस्ट वगैरह, वो एक्सेप्शन है क्योंकि वहां की कट ऑफ वैसे ही ज्यादा नहीं जाती। अब मान के चलो जिस कट ऑफ की ऑलरेडी, जिस स्टेट की कट ऑफ ऑलरेडी 35% गई हो, वहां की कट ऑफ कहां से बढ़ेगी? तो वो एक्सेप्शन वाली चीज को ना लेके जो अपने मेन राज्य हैं, जो कि मैंने आप सभी को बता दिए छह सात राज्य, इनकी कट ऑफ निश्चित तौर पर बढ़नी है, सबसे ज्यादा कॉम्पिटिशन भी यही है। तो ये पॉइंट।